हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। और आज हम देखेंगे प्रेजेंट टेंस में इसका तीसरा प्रकार प्रेजेंट Perfect Tense। जो पहली बार देख रहे हैं वे जान लें कि प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स चैनल पर अवेलेबल है, जिसके लिए वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें, फिर प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको सारी कोर्सेज की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें से पावरफुल स्पोकन इंग्लिश 2017 पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियो इस नए कोर्स के मिल जाएंगे, जिन्हें क्रम से देखें और क्रम से चीज़ों को समझें। और जो नए हैं वे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, यहाँ पर क्लिक करके, और बेल बटन पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको तुरंत मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। प्रेजेंट Perfect Tense में सबसे पहले हम देखेंगे कि सेंटेंस कैसे बनता है, इसका फॉर्मूला क्या है, वाक्य स्ट्रक्चर, वाक्य रचना कैसे करेंगे। तो सबसे पहले फॉर्मूला या स्ट्रक्चर, तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हैज या हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, then other words. सबसे पहले सब्जेक्ट बोलेंगे, फिर हैज या हैव दोनों में से कोई एक, और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर अदर वर्ड्स। नोट करें कि परफेक्ट टेंस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है, चाहे प्रेजेंट हो, पास्ट हो या फ्यूचर हो। क्लियर। अब रही हैज या हैव की बात, तो जैसे अपने पहले भी सीख चुके हैं हैज हैव के कुछ, अ, मॉडल्स वगैरह में। अब हैज जो है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज करते हैं, जैसे कि ही सी इट, नाम किसी का भी राम श्याम, या फिर कोई सिंगुलर सब्जेक्ट जैसे बस रूम, या फिर हैव, हैव का यूज करते हैं हम प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, जैसे कि you we they pens flowers. मगर आई और यू को भी हम प्लूरल मानते हैं, इसलिए आई और यू के साथ भी हम हैव का यूज करेंगे। ऐसे वाक्य जिसमें हम बताते हैं कि वर्तमान में कोई कार्य पूर्ण हो चुका है, ऐसे वाक्य प्रेजेंट Perfect Tense से बनते हैं। क्लियर कि ऐसे वाक्य या ऐसे वाक्य जिसमें हम बताते हैं या हम बताना चाहते हैं कि वर्तमान में कोई कार्य पूरा हो गया है, पूर्ण हो चुका है, तब वह सेंटेंस प्रेजेंट Perfect Tense से बनता है। या यूं कहें कि प्रेजेंट Perfect Tense में वे सेंटेंस आते हैं जिसमें हम बताते हैं कि वर्तमान में कोई कार्य पूर्ण हो गया है। क्लियर।
प्रेजेंट Perfect Tense के हिंदी वाक्यों के अंत में चुका हूँ, चुके हैं, चुकी है होता है। और प्रेजेंट Perfect Tense के जो सेंटेंस होते हैं उनके अंत में चुका है, चुके है इस प्रकार से आते हैं। जैसे मैं जा चुका हूँ, वह खाना खा चुका है, वे सो चुके हैं, मैंने, मैं पढ़ाई कर चुका हूँ। क्लियर कि सामान्यतः प्रेजेंट Perfect Tense के हिंदी के ऐसे सेंटेंस जिसके आखिरी में चुका है, चुके हैं आता है, वो प्रेजेंट Perfect Tense के सेंटेंस होते हैं। पर सामान्य रूप से बोलचाल में ये ज़रूरी नहीं है कि जो हम हिंदी के सेंटेंस बोलते हैं उसके अंत में चुका है, चुकी है आए। जैसे मैंने खाना खा लिया है, सिंपली हम ऐसे बोलते हैं, और अच्छी से बोले इसको तो हम बोलेंगे कि मैं खाना खा चुका हूँ। वह जा चुका है, और सामान्य रूप से मैं यदि बोलूँ तो मैं कहूँगा कि वह चला गया है या वह जा चुका है। क्लियर। मैंने उसे बुक दे दी है। मैं क्या कहूँगा यदि सिंपली कहूँ तो मैं कि मैंने उसे बुक दे दी है, या हिंदी में कहें अच्छी से तब हम कहेंगे कि मैं उसे बुक या पुस्तक दे चुका हूँ। तो कहने का से समझ में आ गया होगा कि जब हम हिंदी को थोड़े अच्छे स्तर पे बोलते हैं तो हिंदी के सेंटेंस में चुका है, चुके है आता है, नहीं तो सामान्यतः बोलचाल के शब्दों में चुका है, चुके है नहीं आता है। तो प्रेजेंट Perfect Tense में केवल आपको बस कॉन्सेप्ट याद रखना है कि कोई भी कार्य, कोई भी कार्य वर्तमान में पूर्ण हो गया है, कोई कार्य वर्तमान में पूर्ण हो गया है मतलब वो प्रेजेंट Perfect Tense में है। आप यदि बताना चाहते हैं कि कोई कार्य पूर्ण हो गया है, कोई क्रिया पूर्ण हो गई है वर्तमान में, तो वह सेंटेंस प्रेजेंट Perfect Tense में आता है और आपको उसी के फॉर्मूले से उसको बनाना है। तो आइए इसे एग्जाम्पल से समझें। राहुल सो चुका है, मतलब सोने की क्रिया पूर्ण हो चुकी है। क्लियर। तो फॉर्मूले के हिसाब से नीचे देखें, सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में आ जाएगा राहुल। राहुल सिंगुलर है, व्यक्ति का नाम है, इसलिए उसके साथ लगेगा हैज। राहुल हैज। सोने के लिए वर्ब आएगी स्लीप, स्लीप की third form slept. Rahul has slept.
कार्यक्रम खत्म हो चुका है। तो सब्जेक्ट में कार्यक्रम को इंग्लिश में कहेंगे प्रोग्राम। प्रोग्राम एक ही प्रोग्राम है, एक से अधिक प्रोग्राम है तो प्रोग्राम्स। एक है मतलब सिंगुलर है, इसलिए हैज़। प्रोग्राम हैज़ खत्म होने के लिए वर्ब फिनिश और फिनिश की third form finished. Program has finished. Clear. Next, वे शादी में पहुँच चुके हैं। तो सब्जेक्ट सब्जेक्ट में आ जाएगा दे की, वे के लिए दे। दे हुआ हमारा प्लूरल सब्जेक्ट, इसलिए आएगा have. They have. पहुँचने के लिए वर्ब आएगी रिच और रिच की third form reached. They have reached. और शादी में तो इन मैरिज या एट मैरिज। वह स्टेशन पहुँच चुके हैं। They have reached at station. Clear. मैं स्कूल पहुँच चुका हूँ। I have reached at school. तो इस प्रकार से हम अलग अलग सेंटेंस बोल सकते हैं। मैं कपड़े धुल चुका हूँ या मैंने कपड़े धो लिए हैं, धोने की क्रिया पूर्ण हो चुकी है, तब हम सब्जेक्ट में कहेंगे आई, आई के साथ लगेगा हैव और धुलने के लिए वर्ब वॉश, वॉश की third form washed. I have washed, कपड़े को कहेंगे clothes. So I have washed clothes. तुमने यह गलती की है। तुमने सामने वाले से कह रहे हैं, इसलिए संबोधन में यू आएगा, यू के साथ लगेगा हैव. गलती करने के लिए वर्ब आएगी मेक और मेक की थर्ड फॉर्म मेड। मेक का एक अर्थ होता है बनाना, सामान्य रूप से बनाना के लिए मेक वर्ब का यूज करते हैं, परंतु गलती के लिए हम मेक वर्ब वर्ब का यूज करते हैं। क्लियर। तो you have made this mistake, यह गलती, तो you have made this mistake, तुमने यह गलती की है। भारत मैच जीत चुका है। इंडिया हैज वन, जीतने के लिए वर्ब होती है विन और विन की third form won. India has won the match. India has won the match. मैं सर से परमिशन ले चुका हूँ। I have taken permission to sir. Sir ने मीटिंग मीटिंग बुलाई है। Sir has called a meeting. बुलाने के लिए, पुकारने के लिए वर्ब आती है कॉल और कॉल की थर्ड फॉर्म कॉल्ड। जैसे सर ने मुझे बुलाया है, sir has called me. Sir ने तुम्हें बुलाया है, sir has called you. Clear. इस प्रकार से हम बोल सकते हैं।
क्लास शुरू हो गई है। Class has started. उसने पैसे जमा किए हैं। He has deposited money. उसने मुझे सब कुछ बता दिया है। He has told me everything. Clear? सब कुछ के लिए इंग्लिश वर्ड आएगा एवरीथिंग, और बताने के लिए वर्ब आती है टेल, और टेल की थर्ड फॉर्म टोल्ड। पीहू को बुखार आ गया है या पीहू को बुखार हो गया है, तो होने के लिए वर्ब आएगी गेट, और गेट की थर्ड फॉर्म गॉट का हम यूज करेंगे। तो सेंटेंस होगा पीहू हैज गॉट फीवर। उन्होंने पुराना मकान बेच दिया है। They has sold old house. पुराने के लिए ओल्ड और घर के लिए मकान के लिए वर्ड आएगा हाउस। तुम बदल चुके हो। You have changed. तुम पूर्ण रूप से बदल चुके हैं। You have changed completely. Plan समाप्त हो गया है। Plan has expired. समय सीमा समाप्त हो जाती है तब हम वर्ब यूज करते हैं एक्सपायर, तो एक्सपायर की third form expired. Plan has expired. उस, उसे रात में अस्पताल में भर्ती किया है। He has hospitalised at night. Clear? Verb होगी यहाँ पर हॉस्पिटलाइज और उसकी थर्ड फॉर्म हॉस्पिटलाइज्ड। Now Shankar मर चुका है। Shankar has died. मैंने सब कुछ खरीद लिया है। I have purchased everything. खरीदने के लिए वर्ब आएगी बाय और परचेस, तो परचेज की थर्ड फॉर्म होगी परचेज्ड। अब नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव के लिए हैज हैव के बाद नॉट लगाएँगे। जैसे वह नहीं आया है मतलब काम नहीं हुआ है तो परफेक्ट टेंस, काम हो गया है तो परफेक्ट टेंस, नहीं आया मतलब नेगेटिव, तो नेगेटिव के लिए हैज या हैव के बाद नॉट। तो सेंटेंस में subject he, helping verb has, has के बाद लगा नॉट और वर्ब की third form come. He has not come. Riya तैयार नहीं हुई है। Riya has not got ready.
तुमने कुछ भी नहीं सीखा है। You have not learned anything. मैंने खाना नहीं खाया है। I have not eaten food. Movie शुरू नहीं हुई है। Movie has not started. हम अभी तक नहीं पहुँचे हैं। We have not reached yet. Gogi का दस का नोट नहीं मिला है। Gogi has not found ten rupees note. कोई गुमा हुआ अभी तक नहीं मिला है, तब वर्ब यूज करेंगे हम फाइंड और फाइंड की third form found. Mobile full charge नहीं हुआ है। Mobile has not got full charged. अब इंट्रोगेटिव सेंटेंस, प्रश्नवाचक वाक्य। तो प्रेजेंट Perfect Tense में इंट्रोगेटिव के लिए सबसे पहले इंट्रोगेटिव वर्ड हैज या have, सब्जेक्ट, वर्ब की third form, then other words. क्या गेस्ट आ चुके हैं, क्रिया हो चुकी है या नहीं हो चुकी है, तब इंटरोगेटिव वर्ड नहीं आएगा, हेल्पिंग वर्ब से चालू करेंगे। तो हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी गेस्ट सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए हैज, फिर गेस्ट कम वर्ब की third form. Clear? Has helping verb, guest subject और वर्ब की third form come, has guest come. Next, वे मंदिर कैसे गए हैं? तो कैसे के लिए इंटरोगेटिव वर्ड हाउ, फिर helping verb has, how has he gone to temple, how has he gone to temple, वह मंदिर कैसे गया है। कौन आया है? Who has come, who has come. कौन गया है? Who has gone. Clear? क्या आप सो चुके हो? Have you slept. उसने नौकरी कब छोड़ी है? कब मतलब इंटरोगेटिव सेंटेंस, ओ वर्ड रहेगा व्हेन। तो when has he left the job, when has he left the job.
क्या आप सीख चुके हैं? हैव यू लर्नड? क्या आप इंग्लिश सीख चुके हैं? Have you learn English? क्या आप यह समझ चुके हैं? हैव यू गॉट इट या हैव यू अंडरस्टूड? क्या आपने लंच कर लिया है? हैव यू टेकन लंच? यदि डिनर कर लिया है तो हम कहेंगे हैव यू टेकन डिनर? क्या तुमने तुम्हारा काम खत्म कर दिया है? Have you completed your work? Have you completed your work? क्या आपने अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया है? तब हम कहेंगे have you completed your homework? Clear? आज के लिए बस इतना ही। कमेंट करके ज़रूर बताएं अच्छा लगा है बुरा। नए व्यूअर्स सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करें और कम से कम लाइक तो ज़रूर करें। Thank you.